नमस्कार दोस्तों, मैं नित्यानंद पांडे Nityasadhana में आपका स्वागत करते हैं। तो आज हम चर्चा करेंगे, घर में आपके गरीबी बनी हुई है, कंगाली बनी हुई है, तो ध्यान रखें कहीं आपके गरीबी का, कंगाली का कारण यह चीज़ें घर में रखी तो नहीं है। दोस्तों, आप मेहनत करते हैं, आप घर में पैसा ले आते हैं, किस प्रकार से चला जाता है, किसी रोग में चला जाता है या कोई ऐसी काम आ जाता है जिसमें आपका पैसा खर्च हो जा रहा है, आप बहुत परेशान हैं, तो इन सब चीज़ों पर ध्यान रखें। घर में यह वस्तुएं अगर आपकी पड़ी हुई हैं तो यह नकारात्मक ऊर्जा का वास होता है और इसमें घर में गरीबी का कारण हो सकती हैं। दोस्तों, ध्यान दें इन दस बातों को। पहली बात दोस्तों, घर में टूटी फूटी कप, प्लेट, तस्वीर, मग, बाल्टी आदि को नहीं रखना चाहिए। घर में जैसे कप टूट जाता है, हैंडल टूट जाती है या प्लेट फूट जाता है तो उसमें हम खाते हैं, पीते हैं, तो ऐसी चीज़ें नहीं करनी चाहिए, उसे घर से हटा देनी चाहिए। टूटी फूटी कप, प्लेट और तस्वीर, मग, ये चीज़ें कभी भी, मग टूट जाता है, फट जाता है थोड़ा बहुत, तो उसे हम काम में लेते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए और न ही उसे घर में रखना चाहिए, उसे घर से बाहर कर देना चाहिए। दूसरी चीज़ें दोस्तों, नटराज की मूर्ति, नटराज भगवान शिव की, नटराज की मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। भगवान शिव के तांडव का रूप माना जाता है। भगवान शिव के सौम्य रूप की तस्वीर घर में रखनी चाहिए, भगवान शिव के नटराज की मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। अगली चीज़ें बताना चाहूँगा दोस्तों, ताजमहल की तस्वीर या सीनरी घर में नहीं रखनी चाहिए। ताजमहल कब्र माना जाता है, इसलिए घर में कब्र की तस्वीर रखना अशुभ माना जाता है। घर में ताजमहल की तस्वीर या सीनरी नहीं लगानी चाहिए। अगली चीज़ें बताना चाहूँगा, महाभारत युद्ध की तस्वीर। महाभारत युद्ध की तस्वीर घर में नहीं रखनी चाहिए, इससे घर में कलेश होते हैं, घर में झगड़े होते हैं, तो इसलिए महाभारत युद्ध की तस्वीर घर में आप न लगावें। सूखे पेड़, रोती लड़कियां, जलते हुए किसी चीज़ की सीनरी या तस्वीर घर में नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, यह नकारात्मक ऊर्जा का वास होता है, नकारात्मकता घर में फैलती है, इसलिए इन सब चीज़ों का तस्वीर घर में न रखें। डूबते हुए जहाज की पेंटिंग घर में नहीं लगानी चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान देना चाहिए। अगली चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, कबाड़। कबाड़, पुराने जूते चप्पल जैसे हमारे छोटे हो जाते हैं, थोड़ा टूटे फूटे रहते हैं तो हम उसे रख देते हैं, नए चप्पल पहनते हैं, नए जूते पहनते हैं, तो ऐसी चीज़ें घर में नहीं रखनी चाहिए। अगर आपको यूज नहीं कर रहे हैं, उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो उसे घर से बाहर कर दें। कबाड़ घर में नहीं इकट्ठा करना चाहिए, उसे घर में से हटा देना चाहिए। यह नकारात्मकता का वास होता है, नकारात्मक चीज़ें यह चीज़ घर में नहीं रखनी चाहिए। अगली चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, किसी देवी देवता की खंडित मूर्ति या पूर्वजों की मूर्ति घर में जो खंडित हो गई हों उसे नहीं रखनी चाहिए। किसी देवी देवता का मूर्ति अगर हम आप घर में रखे हैं तो थोड़ा सा वो टूट जाता है, फूट जाता है, तो उसे भी रख करके अपने पूजा स्थान पर पूजा करते हैं, तो ऐसी नहीं करनी चाहिए। पूर्वजों की तस्वीर जो टूट गई हो, पुरानी हो गई हो, ज़्यादा वो खंडित हो गई हो, तो उसे घर में न रखें, उसे किसी पवित्र स्थान पर, किसी पवित्र नदी में, तालाब में उसे विसर्जित कर देना चाहिए। अगली चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, घर में पुराने फूल, नींबू मिर्च नहीं रखनी चाहिए। जैसे हम शनिवार के दिन नींबू मिर्च टांगते हैं तो उसे फिर अपने घर में किसी स्थान पर रख देते हैं, या जो घर में अपने पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, तो उनका फूल जो अगले दिन हम हटाते हैं तो उसे घर में रख देते हैं, तो ऐसी चीज़ें नहीं रखनी चाहिए। इसे ले जा कर के किसी नदी और तालाब में विसर्जित कर दें, घर में एकत्रित नहीं करनी चाहिए। इससे घर में माँ लक्ष्मी का वास नहीं होता है, नकारात्मकता फैलती है। इस वजह से घर में यह सब चीज़ें अशुभ मानी जाती हैं, नहीं रखनी चाहिए। अगली चीज़ बताना चाहेंगे, पुराने कपड़े, पुराने कपड़े जो कट गए हैं, फट गए हैं, यह सब चीज़ें घर में एकत्रित न करें। इलेक्ट्रिक सामानें, इलेक्ट्रिक सामान जो ख़राब हो गए हैं, जिसे हम यूज में नहीं ले रहे हैं, इसे घर में नहीं रखनी चाहिए। अगर इलेक्ट्रिक चीज़ें ख़राब हैं तो उसे एक दिन दो दिन में बनवा करके फिर उसे ठीक करा दें और इस्तेमाल करें, उसे ख़राब पड़ा नहीं रहना चाहिए। न्यूज़पेपर एकत्रित करके ज़्यादा ज़्यादा हम अपने घर में बहुत बहुत दिनों का छोड़ देते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। न्यूज़पेपर भी घर में एकत्रित नहीं करना चाहिए। अगली चीज़ बताना चाहूँगा, घर में झाले नहीं लगने देना चाहिए, यह उत्तम नहीं माना जाता है। घर में नकारात्मकता का वास होता है, इसलिए झाले को साफ करते रहें। घर में प्लास्टिक न बढ़ने दें। प्लास्टिक की चीज़ों में खाना पीना भी इस तरह से अगर देखा जाए तो शरीर के लिए भी हानिकारक होता है। घर में कोई प्लेट है या गिलास है, उसमें अगर प्लास्टिक का है, हम उसमें खा रहे हैं, पी रहे हैं, तो शारीरिक नुकसान भी होता है। और वास्तु के हिसाब से देखा जाए तो भी यह ठीक नहीं है, इसलिए प्लास्टिक को नहीं बढ़ना देना चाहिए अपने घर में। अगली चीज़ बताना चाहूँगा, पर्स जो आप जिसमें आप पैसे रखते हैं, माँ लक्ष्मी का वास होता है, पर्स को साफ सुथरा रखना चाहिए। अपनी तिजोरी को साफ सुथरा रखना चाहिए। तिजोरी को आप इस प्रकार से रखें कि उसका दरवाज़ा उत्तर की दिशा की तरफ खुला हो।
सुपारी, श्री यंत्र, कुबेर यंत्र अपनी तिजोरी में रख सकते हैं। अगर आपके पास कुछ नहीं हो तो लक्ष्मी और गणेश की तस्वीर अपने तिजोरी में रखें, यह बहुत ही शुभ माना जाता है। तिजोरी में अपने कुछ ऐसी चीज़ें न रखें जिससे कि नकारात्मकता फैले, साफ सुथरा रखें और श्री गणेश के फोटो, माँ लक्ष्मी की फोटो जरूर रखनी चाहिए। दोस्तों, अगली चीज़ बता बताना चाहूँगा, टेबल, सोफा, बेडशीट कटा फिटा नहीं रखना चाहिए, साफ सुथरा रखना चाहिए। अगली चीज़ दोस्तों, घर में, घर के मुख्य दरवाजे पर सूखा पेड़, गंदा नाला या गंदगी वाली चीज़ें नहीं रखनी चाहिए, इसे साफ रखना चाहिए। घर का मुख्य दरवाज़ा साफ रहता है, घर में लक्ष्मी का वास होता है, घर में सुख शांति बनी रहती है। अपने घर में तुलसी का पौधा जरूर लगाना चाहिए। यह वास्तु के हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों, घर में तुलसी का पौधा लगाना बहुत ही उत्तम होता है, शुभता का प्रतीक होता है, धन और धान्य की कमी नहीं रहती है, vastu dosh नहीं लगता है। तो घर में माँ तुलसी का पौधा जरूर लगावें, शाम के समय दीपक जलावें, सुबह के समय उनको जरूर से जरूर जल अर्पित करना चाहिए। अगली चीज़ बताना चाहूँगा, घर में दक्षिण और पश्चिम की दिशा के तरफ अंधेरा नहीं रखना चाहिए। सुबह घर के मुख्य दरवाजे पर सफाई जरूर करनी चाहिए, जल छिड़कना चाहिए, इससे घर में लक्ष्मी का वास होता है। घर का मंदिर साफ सुथरा और सुरक्षित रखें। देवी देवताओं की दो मूर्तियां नहीं रखनी चाहिए। यह थी कुछ विशेष जानकारी दोस्तों। तो मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।
थोड़ी छोटी छोटी।